हेलो फ्रेंड, मैं anand_raj आप सबों के बीच। देखिए, आपको हम knowledge and curriculum के पार्ट वन वीडियो बनाए थे, जिसमें knowledge का इंट्रोडक्शन, उसका अर्थ, परिभाषा और knowledge की विशेषता, मतलब ज्ञान की क्या विशेषता थी और ज्ञान के क्या क्या उद्देश्य थे, इसके बारे में आपको पार्ट वन वीडियो में बता दिए थे। आज हम जो पार्ट टू वीडियो लेके आए हैं, जिसमें आपको बताएंगे कि ज्ञान का क्या महत्व होता है, फिर उसके बाद आपको बताएंगे कि ज्ञान की कौन कौन सी विधि है प्राप्त करने की, फिर है ज्ञान के कौन कौन से स्रोत है, समझ रहे हैं। तो ये सब चीज़ के बारे में तो आपका ज्ञान के बारे में ये चीज़ कंप्लीट हो जाएगा, समझ रहे हैं, यूनिट वन में। अब देखिए यूनिट टू में आपको पढ़ना है ज्ञान के प्रकार के बारे में, मतलब जो हम लोग का सी एट जो पेपर का नाम है लैंग्वेज एंड करिकुलम, उसके जो यूनिट टू में है ना, उसमें ज्ञान की प्रकार के प्रकार के बारे में पढ़ना है, मतलब वर्गीकरण के बारे में पढ़ना है। तो यूनिट टू में हम ज्ञान के वर्गीकरण आपको बताएंगे, समझ रहे हैं। यूनिट वन में देखिए, इससे पहले हम बताए हुए थे कि ज्ञान और सूचना के बारे में आपको एकदम क्वेश्चन फिक्स रहेगा आपके एग्जाम में, एकदम यूनिट वन में एकदम हर साल फिक्स क्वेश्चन होता है ज्ञान और सूचना के बारे में आपको। तो ज्ञान कंप्लीट हो गया और इसके बाद हम सूचना के बारे में कि सूचना की इंट्रोडक्शन क्या होता है, सूचना क्या होता है, सूचना का अर्थ एवं परिभाषा क्या है, सूचना की क्या विशेषता है, सूचना और ज्ञान में क्या अंतर है, दोनों में क्या समानता है, ये सब चीज़ के बारे में हम एक सेपरेट वीडियो, तीसरा वीडियो लेके आएंगे। ये दूसरा वीडियो है, समझ गए। तो आज हम बताएंगे ज्ञान का क्या महत्व है, समझ गए। महत्व के बाद फिर ज्ञान के स्रोत बताएंगे, फिर ज्ञान के आपका उसका प्राप्त करने की कौन कौन सी विधि है। आइए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे आर छूट गया है, यहाँ पर आप लिख सकते हैं, यहाँ पर यहाँ पर आर होगा, छूट गया है, इंपॉर्टेंस होता है, यहाँ पर आर छूट गया, आप लिख सकते हैं। देखिए लिखा हुआ है कि हम जानते हैं कि ज्ञान एक चुंबक की भांति होता है। देखिए लिखा हुआ है कि हम जानते हैं कि ज्ञान क्या होता है, चुंबक की भांति होता है, जो आसपास की सूचनाओं को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। देखिएगा चुंबक देखते हैं ना कि अगल बगल में जो भी <clears throat> कोई भी अच्छा जो लोहा का चीज़ होता है, मतलब उसको क्या करता है, आकर्षित कर लेता है। वैसे ही जो अच्छा सूचना होता है उसको क्या करता है, ज्ञान अपने ओर आकर्षित कर लेता है। बालक में ज्ञान अर्जन की यात्रा इस संसार में आने से तुरंत बाद ही शुरू हो जाती है। देखिए बालक जब जन्म लेता है ना, जन्म लेने के तुरंत बाद ही उसमें क्या होता है कि ज्ञान अर्जन की यात्रा शुरू हो जाती है। तो वही कर रहा है कि बालक में ज्ञान अर्जन की यात्रा इस संसार में आने के तुरंत बाद ही शुरू हो जाती है। नवजात, नवजात मतलब जो जन्म लिया हुआ है, नवजात उसी को बोला जाता है। नवजात सर्वप्रथम अपनी इंद्रियों से, इंद्रिय मतलब सेंस ऑर्गन, जो पांच हम लोग का है, सेंस ऑर्गन से ही ज्ञान प्राप्त करता है। जो हम लोग का नाक, कान, आँख, त्वचा, जीभ, ये सब है, ये सब क्या है, सेंस ऑर्गन है। और नवजात उसी से करता है अपना, क्या करता है, पहला अपना ज्ञान प्राप्त करता है, समझ गए। लिखा है ज्ञान की निम्नलिखित महत्व है। देखिए लिखा है कौन कौन महत्व है, ये देखते हैं। पहला लिखा हुआ है कि ज्ञान ही वह ईंधन है जो मानव जीवन को संचालित करता है। देखिए ज्ञान नहीं रहेगा ना तो आप मानव जीवन अच्छा से व्यतीत नहीं कर पाइएगा, समझ रहे हैं। मतलब मानव में ज्ञान नहीं होगा तो वो पशु के समान है, इतना समझ जाइए। मतलब मानव में ज्ञान नहीं होगा तो वो पशु के समान है, समझ गए। तो वही कह रहा है कि यहाँ पर देखिए कि ज्ञान ही वह ईंधन है जो मानव जीवन को संचालित करता है। फिर लिखा है दूसरा पॉइंट है कि ज्ञान ही हमें जीवन जीने का सलीका सिखाता है। देखिए ज्ञान ही हमें कैसे जीवन जीना है उसका सलीका सिखाता है, समझ रहे हैं ना। एक ज्ञानी व्यक्ति ही बता सकता है हमको जीवन कैसे जीना है। देखिए अज्ञानी होगा तो जैसे मन वैसे जिएगा, समझ रहे हैं ना, लेकिन ज्ञान ही हमें जीवन जीने का सलीका सिखाता है, समझ गए। आइए तीसरा पॉइंट देखते हैं। यहाँ तीसरा पॉइंट कि ज्ञान से ही हमें भौतिक जगत एवं आध्यात्मिक जगत को समझ सकते हैं। देखिए ज्ञान से ही हम, हम भौतिक जगत और आध्यात्मिक जगत को समझ सकते हैं, समझ गए। फिर चौथा लिखा हुआ है कि ज्ञान ही वह शक्ति है जिससे हम अपने आप को जानते हैं। देखिए ज्ञान वह शक्ति है कि हमें क्या क्वालिटी है, क्या वो चीज़ है, हम क्या कर सकते हैं, ज्ञान के माध्यम से ही जान सकते हैं। तो वही कर रहा है कि ज्ञान ही वह शक्ति है जिससे हम अपने आप को जानते हैं। फिर लिखा है पांचवा पॉइंट है कि ज्ञान से ही हमें मनुष्य का सर्वांगीण विकास। देखिए ज्ञान रहेगा ना तो ज्ञान से ही मनुष्य का सर्वांगीण विकास, ऑल राउंड डेवलपमेंट होता है, समझ रहे हैं। मतलब ज्ञान से ही मनुष्य का क्या होता है, सर्वांगीण विकास होता है। देखिए एक हम कहानी आपको बताते हैं कि ज्ञान को क्यों महत्व देना चाहिए, समझ रहे हैं ना। ये कहानी आप पढ़िएगा तो आप में भी वो चीज़ होगा कि हमें देखिए ज्ञान को महत्व क्यों देना। देखिए छोटा हो या बड़ा हो, किससे भी आप, जिससे भी आपको ज्ञान मिल रहा है उससे लेना चाहिए। घमंड नहीं करना चाहिए आपको कबो कि हम छोटा से क्यों ज्ञान लें, हम है किसी से, मतलब जिससे भी ज्ञान मिले उससे हम लेते हैं। हो सकता है कि हमसे अच्छा कोई छोटा बच्चा कोई चीज़ को मतलब एक्सप्लेन अच्छा कर सके, समझे। तो ज्ञान किसी से भी लेना चाहिए, वही पर एक आधारित एक कहानी है, हम इसीलिए इसमें ऐड किए हैं। आप पढ़िए, आपको अच्छा भी लगे, हम पढ़ के आपको सुनाते हैं। लिखा है ज्ञान को क्यों महत्व देना चाहिए। लिखा हुआ है कि छोटी सी दुकान में काम करके अमर एक बड़े बिजनेस का मालिक हो गया था। लिखा हुआ है कि छोटी सी दुकान में काम <coughs> काम शुरू करके अमर एक बड़े बिजनेस का मालिक हो गया था। एक बार उसका दोस्त कमल उससे मिलने के लिए ऑफिस में आया। तो कमल जो अमर था वो मतलब छोटा काम करते करते एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया था। तो एक बार उसका दोस्त जो कमल था ना, उससे मिलने के लिए ऑफिस में आया, तो उसने देखा कि वो अपने एक मामूली से क्लर्क के साथ की कुर्सी पर बैठकर उसे कंप्यूटर पर कुछ देख रहा है। जो अमर था ना, तो उसी के कंपनी में काम करने वाला एक क्लर्क था, मामूली छोटा मोटा क्लर्क था, उसके साथ कंप्यूटर पर समकक्ष मतलब एक साथ बैठकर कुछ सीख रहा था अमर उस क्लर्क से। तो बैठकर सीख रहा था। कमल को हैरानी हुई। जब क्लर्क चला गया तो उसने अमर से पूछा, इससे ज़्यादा तुम्हारा चीफ इंजीनियर जानता होगा, उससे क्यों नहीं पूछ लेते? तो तब अमर ने कहा, मतलब ये बात कौन कमल कहा अमर को कि इससे ज़्यादा तुम्हारा चीफ इंजीनियर जानता होगा, उससे क्यों नहीं पूछ लेते? तब अमर ने कहा, इस क्लर्क को तीस साल का अनुभव है, यह समझता ही, यह सम, यह समझाता भी अच्छा। देखिए आपको हम पहले भी बताए थे कि ज्ञान क्या होता है, अनुभव होता है, अनुभव से ही हमको ज्ञान प्राप्ति होता है, समझ रहे हैं ना। तो अनुभव बहुत जरूरी है ज्ञान के लिए, समझ रहे हैं ना। मतलब ज्ञान प्राप्ति के लिए आप में अनुभव बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो वही कह रहा है अमर कि इस क्लर्क को तीस साल का अनुभव है, यह समझाता भी अच्छा है, इसीलिए इससे सीखा, सीखता रहता हूँ, मतलब अमर बोल रहा है। तब क्लर्क ने कहा, लेकिन एक बॉस का मामूली क्लर्क को बराबर बैठकर उससे सीखना कुछ अच्छा नहीं लगता। देखिए ये भी घमंडी है, तो ये बोल रहा है तब अमर बोला, हाँ बात पद की नहीं है, ज्ञान की है। देखिए ज्ञान किसी से भी लेना चाहिए, वो छोटा हो या बड़ा हो, कोई गरीब बुरा, किसी से आप ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। वही कह रहा है कि यहाँ बात पद की नहीं है, ज्ञान की। अगर कोई भी व्यक्ति किसी विषय में आपसे बेहतर समझ रखता है तो उससे मदद लेना चाहिए। समझ रहे हैं ना कितना अच्छा बात लिखा हुआ है। विषय में आपसे बेहतर समझ रखता है तो उससे मदद लेना लेना मदद उससे मदद लेना सीखना बुरा नहीं होता। मतलब मदद लेना या सीखना क्या होता है, बुरा नहीं होता है। आप देखिएगा बहुत आदमी गाँव में घमंड कर लेता है कि हम छोटा आदमी से क्यों जाए सीखने, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ आप में अंदर नहीं होना चाहिए, समझ रहे हैं। कोई चीज़ से किसी से छोटा या बड़ा किसी से सीखना चाहिए, समझ रहे हैं। फिर लिखा है मेरे पिताजी दुकान में तमाम बड़ी खाते संभाल, बड़ी खाता मतलब होता है कि अकाउंट वाला काम को बड़ी खाता बोला जाता है। तमाम बही खाते संभाल लेते हैं, लेकिन घर के बजट को सही ढंग से चलाने के लिए माँ से ही सलाह लेते हैं, क्योंकि माँ उसी सब जानती है कि क्या है, वही लिखा हुआ है, क्योंकि उससे वह सिद्धतम थी। मैं भी मतलब मैं भी इसी नज़रिए के साथ चलता हूँ। कमल यह सुनकर मुस्कुरा गया। मतलब बोल रहा है कि हम भी वही नज़रिए से चलते हैं कि किसी से भी हम नॉलेज है, कितना आप कितना बड़ा एक्सपर्ट है, समझ रहे हैं ना, लेकिन कोई आपसे अनुभवी आदमी है उससे ज़रूर सलाह लेना चाहिए। आप कितना पढ़े लिख लिए, लेकिन गाँव में देखते हैं जो पढ़े लिखे नहीं आदमी है तो वो भी अच्छा अच्छा सलाह दे देते हैं, समझ, क्योंकि उनका एक्सपीरियंस है, उनको अनुभव है, तो यही बात है। तो आइए अब आगे फिर चलते हैं। आपका जो पॉइंट यहाँ आपका पॉइंट बता दिए थे, यहाँ पर ज्ञान से ही मनुष्य का सर्वांगीण विकास होता है। फिर आपका छठा पॉइंट है कि ज्ञान मस्तिष्क का ईंधन कहा जाता है। देखिए ज्ञान जो है ना मस्तिष्क का ईंधन है, समझ रहे हैं ना, मतलब खुराक बोल सकते हैं, समझ रहे हैं ना। तो ज्ञान मस्तिष्क का क्या है, ईंधन कहा जाता है। फिर आपका सातवां पॉइंट है कि ज्ञान से ही मनुष्य की मानसिक शक्ति जैसे तर्क, चिंतन, कल्पना शक्ति आदि का विकास होता है, समझ रहे हैं ना, ज्ञान से। फिर है लिखा हुआ आठवां कि वर्तमान समय में शिक्षा का आधार ज्ञान ही है। मतलब वर्तमान समय में शिक्षा का क्या आधार है, शिक्षा का आधार क्या है, ज्ञान ही, क्योंकि वर्तमान समय में बाल केंद्रित शिक्षा प्रणाली है, समझ गए। फिर नौवां है कि ज्ञान किसी विषय के सैद्धांतिक या व्यवहारिक समझ का उल्लेख करता है। मतलब ज्ञान ही क्या है, किसी विषय की सैद्धांतिक या व्यवहारिक समझ को क्या करता है, उल्लेख करता है, माने व्याख्या करता है। फिर आपका दसवां पॉइंट है कि ज्ञान व्यक्ति और सूचना के बीच कड़ी का काम करता है। देखिए ज्ञान जो है ना व्यक्ति और सूचना के बीच क्या करता है, कड़ी का काम करता है। फिर लिखा हुआ है ग्यारहवां कि ज्ञान के बिना व्यक्ति जीवन में सफल नहीं हो सकता है। ज्ञान के बिना व्यक्ति क्या है, जीवन में सफल नहीं हो सकता है, समझे। फिर लिखा है बारहवां पॉइंट कि ज्ञान शिक्षा और अनुभव के माध्यम से प्राप्त जानकारी एवं कौशल। देखिए ज्ञान जो है ना शिक्षा और अनुभव के माध्यम से क्या है, प्राप्त जानकारी एवं कौशल है। फिर आपका तेरहवां नंबर पॉइंट है कि ज्ञान समस्याओं को हल करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है, समझे। ज्ञान क्या है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है समस्या <clears throat> समस्याओं को हल करने में। फिर आपका चौदहवां पॉइंट है कि ज्ञान जीवन के हर पहलू में उपयोगी है, अर्थात हमारे पास जितना अधिक ज्ञान है तो हमारे पास उतना ही अधिक शक्ति है। मतलब जानते हैं आपके पास जितना ज़्यादा ज्ञान रहेगा ना उतना आपके पास शक्ति है। फिर लिखा है पंद्रह नंबर है कि सिर्फ ज्ञान ही आपको आपका हक दिलाता है। देखिए पंद्रह नंबर पॉइंट बोल रहा है, देखिए विवेकानंद का ही कथन है कि सिर्फ ज्ञान ही आपको क्या करता है, आपको आपका हक दिलाता है, समझ गए। तो ये पंद्रह पॉइंट है ज्ञान के महत्व में, आप दस जितना हो सके आपको आराम से एग्जाम में लिख सकते हैं। अब देखते हैं ज्ञान के स्रोत कौन कौन है, सोर्स ऑफ नॉलेज। हम जानते हैं कोई भी प्राणी अपने वातावरण से धीरे धीरे स्वतः ही अपने आसपास के संसार मृत अमूर्त, देखिए मूर्त समझते हैं, मूर्त मतलब होता है जो दिखाई दे, अमूर्त के मतलब होता है जो दिखाई ना दे। जैसे मान लीजिए आपके सामने पेड़ पौधा दिखाई देता है तो मूर्त हो गया, अमूर्त हो गया जो आपको जैसे हवा नहीं दिखाई देता है, भगवान नहीं दिखाई देते, अमूर्त हुआ। तो वही कह रहा है कि हम जानते हैं कि कोई भी प्राणी अपने वातावरण से धीरे धीरे स्वतः ही, स्वतः मतलब ऑटोमेटिक ही अपने आसपास के संसार मृत अमूर्त, मूर्त अमूर्त अवधारणा एवं विचारों से विषय में भी ज्ञान प्राप्त कर लेता है। मतलब अपने आसपास से क्या होता है, ऑटोमेटिक क्या करता है कि ज्ञान प्राप्त करते रहता है। देखिए लिखा है ज्ञान का प्राप्त करने के कुछ स्रोत निम्नलिखित है। पहला है इंद्रिय अनुभव। लिखा हुआ है कि हम जानते हैं कि हमारे ज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत इंद्रिय अनुभव। देखिए इंद्रिय अनुभव है ना, ज्ञान स्रोत की सबसे महत्वपूर्ण एवं प्राथमिक स्रोत माना जाता है, समझे। तो वही कह रहा है हम जानते हैं कि हमारे ज्ञान का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत इंद्रिय अनुभव है। हम जानते हैं कि मानव के पास पांच इंद्रियां है, ये है इंद्रिया या ज्ञान। देखिए इंद्रिया या ज्ञान इंद्रिया क्यों इसको बोला जाता है, क्योंकि देखिए जो इंद्रिया होती है ना, इसी से हमको ज्ञान प्राप्त होता है, इसलिए इसको ज्ञान इंद्रिया भी बोलते हैं। तो वही कह रहा है कि पांच इंद्रिया है, ये पांच इंद्रिया कौन कौन है, कान, नाक, आंख, त्वचा और जीभ है। देखिए इससे मान लीजिए <clears throat> नाक से क्या हुआ कि हम नाक से कोई चीज़ सूंघ कर हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। कान से क्या है, कोई चीज़ सुनकर, उसके बाद त्वचा से तापमान ये सब करके कोई अनुभव अथी करके, फिर आपके कान अथी से क्या बोलते हैं, आँख से कोई चीज़ देखकर हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, समझे। हमारे पास पांच इंद्रियां होती है, कौन कौन होता है, नाक, कान, आँख, त्वचा और जीभ है। मानव इन्हीं इंद्रियों की सहायता से ज्ञान प्राप्त करता है तो उसे इंद्रिय ज्ञान कहते हैं। मतलब इसे क्या कहते हैं, इंद्रिय ज्ञान कहते हैं। इंद्रिय ज्ञान, इंद्रिय इंद्रिय अनुभव से प्राप्त ज्ञान अस्थायी होता है। मतलब इंद्रिय जो इंद्रिय अनुभव से आप जो ज्ञान प्राप्त कीजिएगा ना, वो क्या होगा, अस्थायी होगा। तथा इंद्रिय अनुभव ज्ञान प्रदान करने की प्राथमिक वास्तविक साधन। पूछा जाता है कि जो इंद्रिय अनुभव है ज्ञान प्रदान करने की कौन सी साधन है, तो प्राथमिक एवं वास्तविक। प्राथमिक मतलब एकदम प्राइमरी, एकदम जीरो मतलब होती है, और वास्तविक मतलब हुआ कि मतलब हम प्रत्यक्ष रूप से उस चीज़ को मतलब ज्ञान प्राप्त करते हैं प्रत्यक्ष रूप से, समझे, इसीलिए इसे वास्तविक साधन बोला जाता है। फिर आप देखिए लिखा हुआ है जैन दर, जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन, सांख्य दर्शन, योग दर्शन, न्याय दर्शन और अद्वैत दर्शन। देखिए अद्वैत दर्शन के शंकराचार्य इसका स्थापना किए थे। जैन दर्शन, बौद्ध दर्शन ये सब तो जानिए रहे हैं। महावीर है बौद्ध धर्म के, <clears throat> जैन धर्म के महावीर है, बौद्ध धर्म के गौतम बुद्ध है, ये सब सांख्य दर्शन, योग दर्शन के पतंजलि है, ये सब आप जानते होंगे। तो अद्वैत दर्शन में भी इंद्रिय अनुभव को ज्ञान का प्राथमिक स्रोत माना गया है। जितना ही दर्शन है ना, इसमें इंद्रिय अनुभव क्या माना गया है, ज्ञान का प्राथमिक स्रोत माना गया। अब देखते हैं तर्क, चिंतन एवं बुद्धि, लॉजिकल थिंकिंग एंड इंटेलिजेंस। लिखा है, हम जानते हैं कि मानव कोई भी विषय वस्तु पर बुद्धि का बुद्धि का प्रयोग करके तर्क चिंतन के माध्यम से शुद्ध ज्ञान प्राप्त करता है। अर्थात कोई भी मानव बुद्धि के सहारे तर्क एवं चिंतन करता है एवं उस क्रिया के से ज्ञान प्राप्त करता है। देखिए, ज्ञान प्राप्त करने के ये भी महत्वपूर्ण साधन है। हम तर्क करके बुद्धि के सहायता से क्या करते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं। फिर लिखा है तीसरा, परंपरा एवं कथाओं से प्राप्त ज्ञान। देखिए, परंपरा एवं कथाओं से भी ज्ञान प्राप्त होता है। लिखा हुआ है, मानव परंपरा एवं कथाओं से भी ज्ञान प्राप्त करता है, लेकिन यह ज्ञान प्रमाणिक नहीं, मतलब ऑथेंटिक नहीं होता है, समझ पर, प्रमाणिक ज्ञान नहीं माना जाता है, क्योंकि इसका कोई स्पष्ट आधार नहीं होता, मतलब इसका कोई स्पष्ट बेस फैक्ट नहीं होता है। जैसे परंपराओं से हम ज्ञान कैसे प्राप्त करेंगे, मान लीजिए हम कोई अथी का कहानी सुनेंगे, कोई समाज का परंपरा जानेंगे तो उससे हमको ज्ञान प्राप्त होगा, लेकिन ये क्या होगा, ऑथेंटिक नहीं होता, प्रमाणिक ज्ञान नहीं होता। लिखा हुआ है इस ज्ञान के अंतर्गत जादू टोने टोटके अंधविश्वास आदि आते हैं। मतलब इस ज्ञान के अंतर्गत कौन कौन आते हैं, तो जादू टोने टोटके अंधविश्वास आदि आते हैं। अब आइए देखते हैं चौथा है इंटरनेट से प्राप्त जानकारी सामग्री। वर्तमान समय में इंटरनेट के माध्यम से भी ज्ञान प्राप्त हो रहा है। इंटरनेट से प्राप्त सभी प्रकार के ज्ञान को हम परमाणिक, परमा, प्रमाणिक ज्ञान नहीं मान सकते, मतलब ऑथेंटिक नॉलेज नहीं। देखिए इंटरनेट में बहुत चीज़ गलत भी दिया रहता है, समझ रहे हैं ना, बहुत चीज़ सही भी रहता है। तो वही कह रहा है कि इंटरनेट से प्राप्त सभी प्रकार के ज्ञान को हम प्रमाणिक ज्ञान नहीं मान सकते हैं, क्योंकि कई प्रकार की सूचनाएं सही नहीं होती है। इसीलिए इंटरनेट से प्राप्त ज्ञान के स्रोत को सावधानीपूर्वक विश्लेषण के बाद ही प्रमाणिक बनाया जा सकता है। मतलब देखिए विकिपीडिया है, ये सब क्या है कि प्रमाणिक ज्ञान देता है, मतलब कुछ बहुत तो इंटरनेट पर गलती भी जानकारी देता है, इसलिए उसका हम सावधानीपूर्वक विश्लेषण करके मतलब एनालिसिस करके हम प्रमाणिक बना सकते हैं, समझे। फिर लिखा है अनुभव आधारित ज्ञान। लिखा है कि हम जानते हैं कि अनुभव से प्राप्त ज्ञान हमारे व्यक्तिगत अनुभव पर आधारित है। देखिए मान लीजिए, देखिए अनुभव से आधारित सब व्यक्ति का क्या होता है, अलग अलग होता है। मान लीजिए पाँच गो व्यक्ति को हम बोलेंगे कि आप जाइए किसी चीज़ के बारे में अध्ययन कीजिए, तो सबका अलग अलग अनुभव रहेगा, समझे। तो वही कह रहा है कि हम जानते हैं कि अनुभव से प्राप्त ज्ञान हमारे व्यक्तिगत अनुभव पर आधारित है, मतलब अपना पर्सनल अनुभव पर आधारित होता है। इस प्रकार का ज्ञान व्यक्तिनिष्ठ होता है, मतलब पर्सनल होता है तथा वस्तुनिष्ठता का अभाव हो सकता है। देखिए इस वाला ज्ञान में क्या होगा कि वस्तुनिष्ठता का मतलब क्या होता है कि देखिए मान लीजिए आप पांच गो आदमी से पूछिएगा कि बिहार की राजधानी कहाँ है, तो पटना बताएगा, सब पटना बताएगा, क्योंकि उसमें इस फिक्स चीज़ है, कोई चीज़ फिक्स रहता है उसे उसमें क्या होता है वस्तुनिष्ठा होता है। लेकिन आपको बोला जाएगा कि बिहार के बारे में आप बताइए, तो देखिए सबका अलग अलग सोच रहेगा, बिहार के बारे में कोई ज़्यादा बताएगा, कोई ख़राब, कोई मतलब ये सब चीज़ है, समझे। तो ये सब चीज़ के बारे में। फिर लिखा है छठा है अंतर्दृष्टि। देखिए अंतर्दृष्टि मतलब होता है इंसाइट, मतलब अंतर्दृष्टि का मतलब कि आपके अंदर एक दृष्टि है, समझे। तो लिखा हुआ है कि अंतर्दृष्टि से प्राप्त ज्ञान अचानक आता है। देखिए अंतर्दृष्टि से जो प्राप्त ज्ञान होगा ना अचानक आएगा। जैसे आप याद होगा कोहलर का जो चिंपैंजी था, सुल्तान था, वो क्या था कि अंतर्दृष्टि मतलब गेस्टलवाद जो है ना, उससे जो ज्ञान प्राप्त होता है वो गेस्टलवादी जो मनोवैज्ञानिक थे वो अंतर्दृष्टि को महत्व देते। देखिएगा उसमें जो कोहलर था ना, तो कोहलर जो प्रयोग किया था उसमें जो सुल्तान जो अथी था चिंपांजी था, वनमानुष था, तो उसको एकाएक मतलब ज्ञान प्राप्त होता है। तो वही कह रहा है कि अंतर्दृष्टि से प्राप्त ज्ञान अचानक होता है। गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिकों ने अंतर्दृष्टि को प्रमुख प्रमुख ज्ञान का स्रोत बताया था। कि जो गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक है ना, वो अंतर्दृष्टि को क्या बताया है कि प्रमुख ज्ञान का स्रोत बताया है। ऐसे ज्ञान की उत्पत्ति में परिस्थिति एवं बुद्धि का उचित मिश्रण होता है। देखिए ऐसे ज्ञान की जब उत्पत्ति होगा ना, जब परिस्थिति होगा एवं बुद्धि का उचित मिश्रण होगा तथा यह एकाएक उत्पन्न होता है। यह ज्ञान जो क्या है, एकाएक उत्पन्न होता है। इस स्रोत से प्राप्त ज्ञान का सबसे बड़ा उदाहरण आर्किमिडीज का सिद्धांत है। देखिए आप नाइन्थ टेंथ में पढ़ेंगे, नाइन्थ में पढ़ना है आर्किमिडीज के सिद्धांत। देखिए उसमें एगो वो मतलब बाथरूम में स्नान कर रहा था, मतलब एक टब में बैठ जैसे बैठा ना तो उनती वो बोला यूरेका यूरेका करके चिल्लाया, मतलब एकाएक उसको क्या हुआ कि आर्किमिडीज का सिद्धांत का वो खोज कर दिया। मतलब कहा कि मतलब वही मतलब ये जो गेस्टाल्टवादी जो ज्ञान है अंतर्दृष्टि ज्ञान का, वो सबसे बड़ा उदाहरण है। आपको पढ़िएगा यूरेका, यूरेका मतलब खोज लिए खोज लिए, यूरेका मतलब यूनान में खोज लिए खोज लिए का अर्थ होता है यूरेका, समझे। तो वही चीज़ है। देखिए ये चीज़ को आप डिफाइन कर सकते हैं। सामाजिक अंतर्क्रिया लिखा है, सोशल इंटर इंटरेक्शन। देखिए सोशल इंटरेक्शन से भी ज्ञान का होता है। मान लीजिए आप जितना ज़्यादा समाज में मिलेगा उतना ज़्यादा आपको मतलब क्या होगा कि ज्ञान का निर्माण होगा। तो इसलिए आप जहाँ जाइए, मान लीजिए आपका समाज है, दूसरा समाज में जाइएगा, तीसरा समाज में जाइएगा, तो उतना अच्छा नॉलेज होगा। फिर आपका अंतर्राष्ट्रीय अंतर्क्रिया, देखिए अंतर्राष्ट्रीय अंतर्क्रिया से भी नॉलेज का निर्माण होता है। जैसे अभी देखिए वैश्वीकरण के कारण एक आदमी दूसरे, मतलब ये सब क्या एक बाजार बन गया है विश्व, समझ रहे हैं ना। तो उससे भी क्या हुआ कि ज्ञान का प्राप्ति हो रहा है। आइए अब देखते हैं ज्ञान प्राप्त करने की विभिन्न विधियाँ, method of the acquiring language. लिखा है ज्ञान प्राप्ति के लिए निम्नलिखित विधियाँ है। पहला है इंद्रिय अनुभव ज्ञान। इंद्रिय अनुभव ज्ञान के अंतर्गत ज्ञान प्राप्ति के निम्नलिखित विधियाँ का प्रयोग किया जाता है। पहला है अवलोकन विधि, मतलब ऑब्जर्वेशन मेथड। देखिए ऑब्जर्वेशन मेथड हम अपने इंद्रियों से ना करते हैं, मतलब अवलोकन करते हैं। तो वही करा है कि अवलोकन विधि द्वारा प्रकृति के बाहरी स्वरूप का अध्ययन किया जाता है, मतलब जो प्रकृति का जो बाहरी स्वरूप है ना उसका अध्ययन किया जाता है और उससे ज्ञान प्राप्त किया जाता है, मतलब अध्ययन करके ज्ञान प्राप्त किया जाता है। जैसे मान लीजिए आप लोग को फर्स्ट ईयर में हम थे तो हम लोग क्या था कि ऑब्जर्व ऑब्जर्वेशन में भेजा गया था, तो उसमें खाली बैठ कर देखना था कि टीचर लोग कैसे पढ़ाते हैं, कैसे क्या होता है। लेकिन बिहार में ऐसा नहीं होता है, बिहार में आपको ही पढ़ाना पड़ेगा, समझ रहे हैं। तो ये चीज़ वहाँ पर ऑब्जर्वेशन में हम लोग गए हुए थे, तो वहाँ पर हम क्या होता है कि मतलब ऑब्जर्वेशन का नियम ही होता है कि वहाँ पर जाके आपको टीचर लोग कैसे पढ़ाएँ, उन लोग का मतलब क्या अनुकरण करना है, देखना है कैसे पढ़ाना, अवलोकन करना है, समझ रहे हैं। फिर आप सेकेंड ईयर में जाइएगा तो आप आपको पढ़ाया जाता है, ये सब चीज़ होता है, समझे। तो अवलोकन का मतलब वही होता है। फिर लिखा है प्रसिद्ध प्रकृतिवादी रूसो का कहना है कि बालक की सबसे बड़ी शिक्षिका प्रकृति है, अतः बालक को प्रकृति की गोद में रखकर शिक्षा देनी चाहिए। फिर लिखा है करके सीखना मतलब क्रियात्मक ज्ञान। करके सीखने की ज्ञान प्राप्त करने की महत्वपूर्ण विधि है, मतलब करके सीखना जो महात्मा गांधी बोलते हैं, मतलब मतलब अभी वर्तमान समय में बाल केंद्रित शिक्षा में करके सीखने पर अधिक बल दिया जाता है। लिखा हुआ है कि बालक या व्यक्ति इस विधि से स्वयं के प्रयास से ज्ञान प्राप्त करते हैं, जिससे उनका आत्मविश्वास बढ़ता है। फिर लिखा है अनुभव से सीखना।
अनुभव से ज्ञान प्राप्त करने की महत्वपूर्ण विधि मानी जाती है। लिखा है मनुष्य स्व अनुभव द्वारा ज्ञान की प्राप्ति करता है, इसीलिए इसे कहा इसीलिए कहा गया है कि अनुभव मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक होता है। देखिएगा मान लीजिए कोई अनुभवी व्यक्ति होगा ना, तो देखिएगा वो क्या होगा कि मतलब कोई कहूँ जाना है तो कहेगा कि आपका क्या अनुभव बोल रहा है, मतलब आप क्या सोच रहे हैं, मतलब वही कह रहा है कि अनुभव क्या है, मनुष्य का सबसे बड़ा शिक्षक होता है। मतलब राय मतलब गजब देगा, अनुभव उसका होगा ना, कहेगा नहीं वहाँ नहीं जाना चाहिए, खराब जगह है, ये सब चीज़ है। तो ये कह रहा है experience is the greatest teacher of the man. फिर लिखा है प्रयोग विधि, ज्ञान प्राप्त करने के लिए प्रयोग विधि का योगदान महत्वपूर्ण है। इस विधि का विकास जॉन डीवी ने किया था। इस मतलब प्रयोगात्मक विधि बोल सकते हैं, प्रयोग विधि। इस विधि को समानता समस्या समाधान विधि भी कहते हैं। इस विधि में पांच पद होते हैं। पहला है समस्या की अनुभूति या जानकारी, पहले आपको जानकारी होगा समस्या कैसा समस्या है। फिर दूसरा है समस्या का विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे, कैसे इसका हल करेंगे। तीसरा क्या है, समस्या का समाधान हेतु उपकल्पनाओं का, उपकल्पना मतलब होता है हाइपोथेसिस, समझे, मतलब एक थेसिस बनाया जाता है। आप पीएचडी में जानते होंगे एक थेसिस बनाया जाता है, मतलब हाइपोथेसिस को बोला जाता है। और कैसे आप समस्या का हल कीजिएगा, तो वही समस्या के समाधान हेतु उपकल्पनाओं का निर्माण करना। डी है उपकल्पनाओं का परीक्षण, मतलब उसका हम करेंगे कि बनाया है तो क्या वो कारगर साबित हो रहा है कि नहीं, समझे। फिर आपका ई नंबर है उपकल्पनाओं को समस्या समाधान हेतु स्वीकार करना। अब स्वीकार कर लिए या समस्या समाधान के लिए जो हाइपोथेसिस बनाए हुए हैं वो अच्छा है कि नहीं। फिर आप देखते हैं तीसरा समाधान संवाद विधि। संवाद विधि लिखा है, इस विधि का विकास प्लेटो ने किया था, मतलब कन्वर्जेशन मेथड बोलते हैं इसको। इस विधि में दो व्यक्तियों के मध्य संवाद के द्वारा ज्ञान का सृजन किया जाता है। यह विधि ज्ञान प्राप्त करने की खोज विधि है, मतलब दो व्यक्ति को रख लेगा और कोई कोई क्वेश्चन पूछा जाता है, जिससे क्या होता है ज्ञान की उत्पत्ति होती है। फिर लिखा है चौथा प्रश्नोत्तर विधि। इस विधि का विकास सुकरात ने किया था। इस प्रश्नोत्तर विधि में दो रूप होते हैं, आगमन और दूसरा है क्या समस्या समाधान। आगमन विधि का आगमन विधि है, आगमन विधि जानते हैं क्या होता है, मतलब जो जो उदाहरण के द्वारा स्टार्ट होते हुए हम वो चीज़ को चीज़ समझाते जाए, समझे, मतलब ये चीज़ हम बताएंगे आगमन निगमन विधि क्या होता है आगे आपको बताएंगे। फिर यह दूसरा समस्या समाधान। आइए अब तीसरा है तर्क विधि, तर्क सॉरी तर्क बुद्धि। तर्क बुद्धि के अंतर्गत मुख्य रूप से दो विधि आती है, आगमन विधि और निगमन विधि। देखिए आगमन विधि और निगमन विधि दोनों विधि का जो विकास किया है ना वो अरस्तु ने किया है। देखिए आगमन विधि क्या होता है, सिंपल आपको समझाते हैं, मतलब स्थूल से सूक्ष्म की ओर, मतलब बड़ा से छोटा की ओर, मतलब हम कोई उदाहरण देते हुए उस चीज़ को हम समझाएंगे, समझ रहे हैं, टॉपिक को समझाएंगे। और निगमन विधि होता है कोई चीज़ टॉपिक को मतलब पहले ही डील कर देंगे तब उसको समझाएंगे, समझ गए। तो यही मतलब आगमन विधि और निगमन विधि, इस चीज़ के बारे में हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, समझ गए। आइए अब देखते हैं छठा है, पांचवा है एकाग्रता एवं ध्यान, मतलब कंसंट्रेशन एवं मेडिटेशन। लिखा है इस विधि के स्वामी विवेकानंद ने बहुत महत्व दिया था। स्वामी विवेकानंद ने कहा था कि एकाग्रता ही शक्ति ज्ञान को संचित भंडार की एक मात्र कुंजी है, समझ गए। तो ये आप समझ गए होंगे।
देखिए अब है आपका ये खत्म हो गया। अब आपके सूचना के बारे में आपको हम अगले का जो मेरा पार्ट थर्ड वीडियो आएगा, मतलब ज्ञान और knowledge and curriculum का, उसमें पार्ट थर्ड वीडियो में हम आपको हम बताएंगे कि ज्ञान और सूचना में पहले बताएंगे कि सूचना क्या होता है, सूचना का अर्थ, परिभाषा, सूचना की विशेषता, फिर उसके बताएंगे कि सूचना और ज्ञान एक दूसरे से कैसे संबंधित है, सूचना और ज्ञान में क्या अंतर है, ये चीज़ के बारे में आपका एक सेपरेट वीडियो आएगा पार्ट थ्री में। Thank you.